Students, आज की इस स्पेशल वीडियो में हम समझने वाले इंग्लिश ग्रामर के 50 फिल इन द ब्लैंक्स। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा बच्चों, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा, क्योंकि आज जो वीडियो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि नेक्स्ट मंथ में ये आपके Board Exams स्टार्ट होने वाले हैं और आपका फर्स्ट पेपर जो होगा वो इंग्लिश का ही होगा। इसलिए आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ पूरे के पूरे फिफ्टी क्वेश्चन, मतलब कि पूरे पचास क्वेश्चन, उसका आपको सॉल्यूशन भी प्रोवाइड कराऊंगा। तो आप इसको अपना एक टेस्ट समझ सकते हैं या प्रैक्टिस सेट समझ सकते हैं। तो आपको इसके साथ में प्रैक्टिस करते जाना है और करेक्ट आंसर आपको मुझे कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स करके मुझे बताते जाना है, जिससे कि आपको पता चल जाए कि आपकी जो स्टडी चल रही है उसका लेवल कितना है और आपकी जो ग्रामर की प्रैक्टिस कराई जा रही है उसमें आपने कितना कुछ सीखा है और कितने करेक्ट आंसर आप मुझे बता पाते हैं। तो फिलहाल वीडियो को शुरू करते हैं और सॉल्व करते हैं ये फिफ्टी के फिफ्टी क्वेश्चन जो कि आपके सेक्शन सी ग्रामर के पोर्शन से लिए गए हैं। तो सो स्टूडेंट्स, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, I have seen blank space places of historical important in this city. Options आपके सामने ए, एन, द और नो आर्टिकल। तो आपको जल्दी से करेक्ट आंसर गेस कर लेना है और कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स करके मुझे करेक्ट आंसर बता देना है। तो बच्चों देखिए, मैं आपको बता दूं इसका राइट आंसर होगा द। अब द राइट आंसर क्यों होगा, ए और एन क्यों नहीं होगा, इसको थोड़ा सा समझ लीजिए। देखिए यहाँ पर ये जो वर्ड है ब्लैंक स्पेस के बाद प्लेसेस ऑफ हिस्टोरिकल, तो ये जो वर्ड है ये प्लूरल वर्ड है। तो याद रखिएगा प्लूरल वर्ड के पहले द आ जाता है, लेकिन प्लूरल वर्ड के पहले ए और एन कभी नहीं आता है, क्योंकि ए और एन का यूज़ किया जाता है सिंगुलर नाउन के बिफोर। इसलिए अगर यहाँ पर वर्ड सिंगुलर होता तो ए और एन के बारे में हम थोड़ा बहुत थिंक कर सकते थे, लेकिन जब हमें देखने को मिला कि ये जो वर्ड प्लूरल है, प्लेसेज है, इसलिए ए और एन ऑप्शन से ही हट जाएगा, ए और एन बिल्कुल नहीं हो सकता है, तो राइट आंसर हमारा द होगा। ठीक है, क्लियर हुआ ना? ठीक है, अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। तो देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड है the boy blank space the bird. Option आपके सामने केच, केचेस और केचेस। तो देखिए बच्चों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा केचेस। ठीक है, C A T C H S, catches. क्यों होगा ज़रा थोड़ा सा समझ लीजिए। देखिए यहाँ पर ये जो वर्ड दिया गया है द बॉय और इसके बाद ब्लैंक स्पेस द बर्ड, मतलब कि ये जो सेंटेंस है ये प्रेजेंट इंडेफिनेट का सेंटेंस है। कौन से टेंस का है बच्चों? प्रेजेंट इंडेफिनेट का है। और प्रेजेंट Indefinite Tenses में singular subject he, she, it और किसी नेम के साथ हम वर्ब में S, E S, I S का यूज़ करते हैं। इसलिए द बॉय जो है ये सिंगुलर है, तो राइट आंसर होगा हमारा केचेस। ठीक है, द बॉय एक सिंगुलर है तो राइट आंसर होगा हमारा केचेस। अगर यहाँ पर द बॉय की जगह पर द बॉयज हो जाता तो फिर हमारा राइट आंसर केच हो सकता था, केच हो सकता था क्या फिर केच होता ही, तो इसलिए राइट आंसर हमारा केचेस होगा। अब इसी तरह से आपका थर्ड नंबर के क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा परीक्षा में पूछा गया है। ऑप्शन मतलब स्टार्टिंग में ब्लैंक स्पेस है knowledge is dangerous thing. Option आपके सामने अ लिटिल, लिटिल, फ्यू। तो देखो फ्यू तो इसमें कहीं से कहीं तक नहीं आएगा, क्योंकि फ्यू, फ्यू का यूज़ हम करते हैं प्लूरल काउंटेबल नाउन के बिफोर, और लिटिल अ लिटिल का यूज़ होता है सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन के बिफोर। तो ये जो सेंटेंस है इसमें राइट आंसर होगा a little. A little knowledge is dangerous thing, मतलब कि थोड़ा बहुत ज्ञान, आधा अधूरा ज्ञान खतरनाक होता है, जो कि पॉजिटिव सेंस निकल रहा है, इसलिए यहाँ पर हम अ लिटिल का यूज़ करेंगे। नेगेटिव सेंस निकलता है तो हम यूज़ करते हैं लिटिल का, अ लिटिल का यूज़ किया जाता है पॉजिटिव सेंस में। तो नॉलेज वाली बात चल रही है इसलिए पॉजिटिव सेंस निकल रहा है तो हम अ लिटिल का यूज़ करेंगे। ठीक है, अब देखते हैं question number four, I think it blank space rain today.
आपके सामने ऑप्शन से मॉडल मे, मस्ट और कांट। तो बच्चों इसका राइट आंसर होगा मे, ठीक है। मे इसलिए होगा क्योंकि यहाँ पर पॉसिबिलिटी बताई जा रही है। I think it may rain today, मुझे लगता है कि आज बारिश हो सकती है। तो बच्चों पॉसिबिलिटी के लिए हम मे का यूज़ करते हैं, इसलिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा मे। याद रखिएगा मे पॉसिबिलिटी के लिए ही यूज़ किया जाता है, बाकी परमिशन लेने और परमिशन देने के लिए भी यूज़ किया जाता है, उन्हीं में से एक ऑप्शन होता है पॉसिबिलिटी वाला, ठीक है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव है, there are blank space precious books in the library. Option आपके सामने मच, एनी, सम। जल्दी से करेक्ट आंसर आप गेस कर लीजिए और मुझे कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स करके बता दीजिए। तो देखिए बच्चों इसका राइट आंसर होगा सम। अब सम किस लिए होगा, देखिए there are blank space precious books, तो ये जो बुक्स हैं ये काउंटेबल नाउन है, प्लूरल काउंटेबल नाउन है। तो प्लूरल काउंटेबल नाउन के बिफोर हम यहाँ पर सम का यूज़ करेंगे। There are some precious books in the library, library में कुछ कीमती पुस्तकें हैं। मच का यूज़ किया जाता है सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन के बिफोर, नहीं आएगा। एनी का यूज़ किया जाता है नेगेटिव और इंटेरोगेटिव सेंटेंस में, इसलिए नहीं आएगा क्योंकि सेंटेंस नेगेटिव भी नहीं है, इंटेरोगेटिव भी नहीं है और बुक्स काउंटेबल नाउन है, इसलिए यहाँ पर आएगा some. There are some precious books in the library. Okay बच्चों, क्लियर हो रहे हैं सारी क्वेश्चंस? ओके, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो बच्चों हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स है, my brother is blank space engineer. Option आपके सामने ए एन द. तो बच्चों इसका राइट आंसर होगा एन, ठीक है। क्यों होगा? क्योंकि ये जो वर्ड आया है इंजीनियर, इंजीनियर में जो साउंड आ रहा है आपका ई का साउंड आ रहा है, जो कि आपको एक वाउल साउंड दे रहा है। किसका साउंड दे रहा है? वाउल साउंड दे रहा है, इसलिए राइट आंसर होगा आपका एन, ठीक है। My brother is an engineer, ठीक है, इसलिए राइट आंसर आपका एन होगा। इसी तरह से क्वेश्चन नंबर आपका सेवन है, did you buy blank space sugar from the shop. Option any और सम। तो बच्चों इसका राइट आंसर होगा आपका एनी, ठीक है। इसलिए होगा क्योंकि सेंटेंस इंटेरोगेटिव है, डिड से स्टार्ट हो रहा है, डिड एक हेल्पिंग वर्ब है और हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब या कोई क्वेश्चन वर्ड से कोई सेंटेंस स्टार्ट होता है तो वो तो इंटेरोगेटिव होता है और इंटेरोगेटिव सेंटेंस में हम यूज़ करते हैं एनी का, तो इसलिए राइट आंसर होगा आपका एनी। क्वेश्चन नंबर आपका एट है, देखिए इसमें कह रहे हैं I don't like blank space of these mobiles. Option आपके सामने ईदर नीदर। तो बच्चों इसका राइट आंसर होगा आपका ईदर। जी हाँ, I don't like either of these mobiles. तो ईदर इसलिए होगा क्योंकि सेंटेंस ऑलरेडी निगेटिव है। जब ऑलरेडी निगेटिव है तो डबल से हम नाइदर का यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि नाइदर में नॉट इंक्लूडेड होता है तो सेंटेंस में डबल से नॉट नहीं आता है अगर सेंटेंस में नाइदर आ जाता है तो, इसलिए यहाँ पर आइदर आ जाएगा। I don't like either of these mobiles, मतलब कि मैं इन मोबाइल्स में से किसी भी मोबाइल को पसंद नहीं करता हूँ, इसलिए आइदर आएगा। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट नाइन की तरफ। स्टार्टिंग में ब्लैंक स्पेस है, you blank space stop smoking, would या शुड. तो बच्चों यहाँ पर राइट आंसर होगा शुड, ठीक है। You should stop smoking, तो आपको स्मोकिंग स्टॉप कर देना चाहिए, तो मतलब यहाँ पर शुड का यूज़ किया जाएगा क्योंकि एडवाइस दी जा रही है और एडवाइस के लिए हम शुड का यूज़ करते हैं, वुड का यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन है, क्वेश्चन नंबर टेन है, देखिए we are going blank space a match today, play, playing, to play या प्लेड। तो बच्चों इसका राइट आंसर होगा आपका टू प्ले। जी हाँ, we are going to play a match today, ठीक है। तो ये इन्फिनेटिव बन जाएगा, इन्फिनेटिव में हम यहाँ पर टू प्ले का यूज़ करेंगे, we are going to play a match today, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। तो देखिए बच्चों हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन है, my friend lives blank space New Delhi. Option आपके सामने इन, एट, इन टू।
तो my friend lives blank space New Delhi, तो न्यू दिल्ली जो कि इंडिया की कैपिटल भी है, बिग सिटी भी है, तो इसलिए राइट आंसर होगा आपका एन। जी हाँ, my friend lives in New Delhi, मेरा दोस्त न्यू दिल्ली में रहता है। तो याद रखिएगा बिग सिटी मतलब कि सिटी के बिफोर, कोई कंट्री के बिफोर, मतलब बिग प्लेसेस के बिफोर हम इन का यूज़ करते हैं जब आपको वहाँ पर <laughs> प्लेस के बारे में बताना हो। तो राइट आंसर होगा आपका इन। और एट का छोटी जगहों के लिए यूज़ किया जाता है, इनटू का कोई मूविंग थिंग के लिए यूज़ करते हैं, तो यहाँ पर कोई मूवमेंट नहीं हो रहा है, यहाँ पर <laughs> प्लेस के बारे में बता रहा है रहने का, तो इन राइट आंसर होगा। क्वेश्चन आपका 12, work hard lest you blank space fail, would could should. तो राइट आंसर होगा बच्चों इसका, हाँ बिल्कुल सही थिंक कर रहे हैं, शुड, शुड होगा। Work hard lest you should fail, तो लेस्ट आया ना, इसका पेयर बनता है शुड से। लेस्ट का पेयर किससे बनता है? शुड से। तो सेंटेंस में लेस्ट आ गया, इसका मतलब होता है कहीं ऐसा ना हो। बाद वाले सेंटेंस फिर आपको शुड यूज़ करना होता है। वर्क हार्ड, कठिन परिश्रम करो, कहीं ऐसा ना हो कि आप फेल हो जाओ, तो कहीं ऐसा ना हो सेंस निकल रहा है, इसलिए यहाँ पर हम शुड का यूज़ करेंगे। ठीक है, कंफ्यूज आपको बिल्कुल भी नहीं होना है। आपको करना क्या है, देखिए मैं आपको सिंपल ट्रिक बता दे रहा हूँ। तो आपको यहाँ पर सेंटेंस में देखना है, कुछ भी सेंटेंस हो सकता है उसमें L E S T lest आया हो, तो बाद वाला जो सेंटेंस है उसमें शुड आता है। ठीक है, ये इसका पेयर है, तो यहाँ पर शुड आता है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 13। देखिए क्वेश्चन नंबर 13 है, Ram prefers milk blank space tea. Option आपके सामने एट टू देन. तो बच्चों इसका राइट आंसर आपको भी पता होगा क्योंकि आप हमारी वीडियोस को बहुत पहले से देखते आ रहे हैं, तो अब आपको आंसर समझ में आने लगे होंगे। तो बच्चों इसका राइट आंसर होगा 2। जी हाँ, Ram prefers milk to tea, Ram prefers milk to tea. अब टू इसलिए आ रहा है, समझ लो टू इसलिए आ रहा है, यहाँ पर देखिए वर्ड आया प्रेफर्स, तो प्रेफर्स के साथ हम टू का यूज़ करते हैं, देन का यूज़ नहीं करते हैं। ठीक है, बेसिकली कंपैरेटिव डिग्री में देन का यूज़ किया जाता है, लेकिन यहाँ पर वर्ड अगर प्रीफर्स आ जाए तो वहाँ पर आपको टू का यूज़ करना होता है, देन नहीं लगाना होता है। अदरवाइज अगर कंपैरेटिव डिग्री का सेंटेंस होता है तो वहाँ पर आप देन लगा देते हो, जैसे कि, अ, computer is better than television, English is better than Hindi, uh, Anju is taller than Manju, इस तरह के सेंटेंस में देना जाता है। लेकिन प्रीफर्स अगर वर्ड यूज़ होता है तो वहाँ पर आपको टू का यूज़ करना होता है, देन का यूज़ नहीं करना होता है। ठीक है, अब देखते हैं question number 14, mister David is blank space European. Option आपके सामने ए एन दा। तो बच्चों इसका राइट आंसर आप जल्दी से गेस कर लीजिए। तो बच्चों इसका राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर आपका जो 14 है ए, क्या होगा A, mister David is a European. अब देखिए काफ़ी सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं और बोलते हैं कि यहाँ पर यूरोपियन में यहाँ पे ई से स्टार्ट हो रहा है तो यहाँ पर ऑप्शन ए क्यों होगा। देखो बच्चों ज़रा समझ लो इसको, ये जो वर्ड लिखा हुआ है ना यूरोपियन, तो आप इसको एक बार लिख कर देख लो, हिंदी में लिख कर देख लो, आप बिल्कुल कंफ्यूज मत हो, इसको हिंदी में आप लिख कर देख लो। क्या देखा आपने, यूरोपियन लिख के देखा, तो जब यूरोपियन लिख के देखा तो यह क्या है भाई, यह आपको कंसोनेंट साउंड दे रहा है। किसका साउंड दे रहा है, कंसोनेंट साउंड दे रहा है। तो जब कंसोनेंट साउंड दे रहा है तो वहाँ पर हम यूज़ करते हैं ए का, वाउल साउंड देता है तो हम यूज़ करते हैं एन का। तो ई यहाँ पर साइलेंट है और यू आपको, ये यू, यू वर्ड है, यू आपको या का साउंड दे रहा है। किसका साउंड दे रहा है, या का साउंड दे रहा है यू। तो मतलब ये जो यू है या का साउंड दे रहा है, इसलिए हम यहाँ पर यूज़ करेंगे ए। ठीक है, mister David is a European, इसलिए यहाँ पर ए का यूज़ किया जाएगा। ठीक है, क्लियर। सो स्टूडेंट हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 15 नंबर का क्वेश्चन है। देखिए आपसे इसमें कह रहे हैं I have blank space friends, options आपके सामने मच और मेनी, और जल्दी से करेक्ट आंसर आप मुझे गेस करके कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स करके बताइए, वीडियो को पॉज कर सकते हैं। I have blank space friends, तो बच्चों इसका राइट आंसर होगा मेनी।
I have many friends, तो मेरे बहुत सारे दोस्त हैं। अब फ्रेंड्स जो है ये प्लूरल काउंटेबल नाउन है और प्लूरल काउंटेबल नाउन के बिफोर हम मेनी का यूज़ करते हैं और मच का यूज़ किया जाता है सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन के बिफोर। ये मैंने एक सेपरेट वीडियो में भी आपको बताया था, तो याद रखिएगा मच का यूज़ किया जाता है सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन के बिफोर, ठीक है, और मेनी का यूज़ किया जाता है प्लूरल काउंटेबल नाउन के बिफोर। तो ये जो वर्ड है फ्रेंड्स ये हमारा प्लूरल काउंटेबल नाउन है, देयरफॉर जो राइट आंसर होगा वो होगा मेनी, ठीक है, क्लियर है, ओके। अब देखते हैं question number 16, blank space Ramayan is a sacred book. तो रामायण वर्ड आ गया यहाँ पर, तो इसके पहले तो आपको दा ही लगाना होगा, इसमें कोई कंफ्यूजन कोई डाउट नहीं होगा, आपको भी द राइट आंसर होगा, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 17। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 17 है my grandmother is hard blank space hearing. Option आपके सामने ऑफ, टू, ऑन। तो बच्चों यहाँ पर राइट आंसर आपको बता देना है क्वेश्चन नंबर 17 जो है इसका राइट आंसर होगा आपका ऑफ। जी हाँ, my grandmother is hard of hearing. तो ये जो हार्ड है इसको आपको ऑफ से कनेक्ट कर देना है। हार्ड ऑफ हेयरिंग का मतलब होता है डीफ और डीफ मतलब होता है बहरा, तो हार्ड ऑन हेयरिंग नहीं होता है, हार्ड ऑफ हेयरिंग होता है, इसलिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ऑफ। क्वेश्चन नंबर 17 का राइट आंसर होगा ऑफ, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 है blank space God bless you with a daughter. Option आपके सामने कैन, कुड, मे। तो बच्चों इसका राइट आंसर होगा मे। जी हाँ, मे। मे इसलिए होगा क्योंकि मॉडल में मे का यूज़ हम करते हैं किसी को ब्लेस करने के लिए, किसी के लिए प्रेयर करने के लिए, किसी पॉसिबिलिटी को बताने के लिए, परमिशन लेने के लिए। तो यहाँ पर may God bless you with a daughter, तो यहाँ पर <clears throat> may God bless you ही राइट आंसर होगा, मतलब मे राइट आंसर होगा, केन और कुड नहीं आएगा, ठीक है, मे राइट आंसर है। अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 19 है the building has blank space down, fall, fallen, fall. तो बच्चों देखिए ये जो आपका जो सेंटेंस है ये प्रेजेंट परफेक्ट का सेंटेंस है और प्रेजेंट परफेक्ट में हम यूज़ करते हैं मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म वी थ्री, तो यहाँ पर वी थ्री होगी फॉलन, ठीक है, इसलिए इसका राइट आंसर होगा आपका fallen. The building has fallen down, तो राइट आंसर आपका फलन होगा क्योंकि सेंटेंस आपका प्रेजेंट परफेक्ट का था, ठीक है। सो स्टूडेंट हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 20 नंबर का। देखिए इसमें आपसे कह रहे हैं he distributed sweets blank space children. Option आपके सामने अमंग, बिटवीन। सो स्टूडेंट इसका राइट आंसर जल्दी से गेस कर लीजिए, मैं आपको बता देता हूँ उसका राइट आंसर क्या होगा, अमंग होगा right answer. He distributed sweets among children. Among इसलिए होगा कि देखिए यहाँ पर ये जो वर्ड आया है चिल्ड्रन प्लूरल वर्ड है और ये प्लूरल वर्ड के बिफोर हम अमंग का यूज़ करेंगे। बिटवीन का यूज़ किया जाता है ओनली टू पर्सनस या टू थिंग्स के बीच की बात को बताने के लिए हम बिटवीन का यूज़ करते हैं, जिसका मतलब होता है मध्य में या बीच में। अमंग का भी यही मतलब निकलता है, लेकिन अमंग का यूज़ करते हैं मोर देन टू पर्सनस या टू थिंग्स या कोई प्लूरल वर्ड दिया है, कुछ समूह की बात चल रही है तो समूह के लिए, ग्रुप के लिए हम अमंग का यूज़ करते हैं, इसलिए राइट आंसर होगा आपका अमंग, ठीक है। अब आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन 21, blank space her soul rest in peace would may. तो मैंने आपको अभी बताया था प्रेयर करने के लिए, ब्लेसिंग्स के लिए हम मे का यूज़ करते हैं, तो राइट आंसर होगा आपका may. May her soul rest in peace, तो राइट आंसर होगा आपका मे। इसी तरह से 22, they apologise the old lady, 22, तो देखिए 22 ऑप्शन आपके सामने है, दे अपोलोजाइज क्वेश्चन है, द ओल्ड लेडी 4 या 2, तो बच्चों इसका राइट आंसर होगा यहाँ पर 4, जी हाँ 4। They apologise for the old lady, they apologise for the old lady, तो इसका राइट आंसर होगा 4, जिसका मतलब निकलता है के लिए, मतलब कि उन्होंने ओल्ड लेडी से माफ़ी मांगी, मतलब कि क्षमा मांगी, तो यहाँ पर राइट आंसर होगा आपका 4। क्वेश्चन 22 का था, ठीक है। अब आते हैं 23, देखिए 23, I didn't find blank space there, anyone या नो वन, तो बच्चों 23 का राइट आंसर होगा आपका एनी वन, जी हाँ, I didn't find any one, क्योंकि सेंटेंस आपका यहाँ पर निगेटिव और निगेटिव सेंटेंस में हम एनी यूज़ करते हैं, तो यहाँ पर एनी वन लग जाएगा, तो एनी वन आ जाएगा। अफर्मेटिव में हम सम का यूज़ करते हैं या सम वन यूज़ कर सकते थे, इसलिए राइट आंसर होगा आपका anyone. I didn't find anyone there, मुझे वहाँ पर कुछ भी नहीं दिखा, ठीक है, कुछ भी नहीं मिला, तो राइट आंसर होगा आपका anyone. 24, she doesn't have blank space friends to help, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, her, she doesn't help, she doesn't have blank space friends to help her. Question जो आपका 24 है, तो देखिए यह भी सेंटेंस नेगेटिव है, ऑप्शन आपके सामने मेनी है, मच है, एनी है, तो राइट आंसर होगा आपका एनी, क्योंकि नेगेटिव सेंटेंस में एनी का यूज़ करते हैं, जो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। तो she doesn't have any friends to help her, इसलिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा एनी। अब देखते हैं क्वेश्चन 25, ब्लैंक स्पेस यू, मतलब यू है, इसके बाद ब्लैंक स्पेस है, to go to Mumbai tomorrow to attend the meeting, will have या शुड। तो देखिए यहाँ पर टू आया है, तो यहाँ पर राइट आंसर होगा विल हैव टू, मतलब कि शुड टू नहीं होता है, शुड टू बिल्कुल भी नहीं होता है, विल हैव टू होता है। You will have to go to Mumbai tomorrow to attend the meeting, इसलिए राइट आंसर होगा आपका विल हैव टू। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर 26 की तरफ। बच्चों पूरे के पूरे 50 क्वेश्चन मैं आपको सोल्व कराऊंगा, वीडियो थोड़ा सा लंबा खींचने वाला है क्योंकि एक ही वीडियो में पूरे पूरे के 50 क्वेश्चन का सॉल्यूशन आपके लिए लेकर आया हूँ, सॉल्यूशन और एक्सप्लेनेशन आपके लिए लेकर आया हूँ, इसलिए वीडियो थोड़ा सा लंबा खींचने वाला है। वीडियो को अभी रोक कर बिल्कुल मत जाइएगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। ट्राई करूँगा कि जल्द से जल्द मैं सारे के सारे 50 क्वेश्चन के आंसर आपको प्रोवाइड करा देता हूँ, ठीक है। तो अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर 36 के बारे में बात कर रहे थे। तो देखिए I am an excess, I am not an excess my exams in about 4। तो क्वेश्चन जो 26 है, तो बच्चों इसका राइट आंसर होगा आपका अबाउट, मतलब बारे में, मैं अपनी परीक्षा के बारे में चिंतित नहीं हूँ, तो राइट आंसर होगा आपका about. 27, we keep our food in the fridge, blank space it does not go bad. After आप, ऑप्शन आपके सामने आफ्टर है, सो दैट है, सिंस है या आल्दो है। तो 27 जो है इसका राइट आंसर होगा आपका सो दैट। जी हाँ, we keep our food in the fridge, हम अपने भोजन को फ्रिज में रखते हैं ताकि जिससे कि it does not go bad, ये ख़राब ना हो जाए, ये ख़राब ना हो पाए। तो राइट आंसर होगा आपका सो दैट, जिसका मतलब निकलता है ताकि या जिससे कि, ठीक है, इसलिए राइट आंसर आपका सो दैट होगा।
अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 28। तो 28, you blank space not feel sorry for this petty mistake. Option आपके सामने आर है, नीड है, डू है और हैव है। तो 28 का राइट आंसर होगा आपका need. You need not feel sorry for this petty mistake. तो नीड का मतलब निकलता है ज़रूरत होना, आवश्यकता होना। तो आपको इस छोटी गलती के लिए सॉरी कहने की ज़रूरत नहीं है, सॉरी महसूस करने की आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ पर यूज़ करेंगे हम need. You need not feel sorry for this petty mistake, need इसका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 29 की तरफ। Blank space room of this hotel has an AC, each every some. देखिए बच्चों जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है जो 29 का है, इसका राइट आंसर होगा आपका each. Each room of this hotel has an AC, मतलब कि इस रूम के प्रत्येक कमरे में, हर एक कमरे में मतलब एक एसी लगा हुआ है। तो यहाँ पर देखिए ये जो this word आया है इससे क्लियर हो रहा है कि ईच का यूज़ किया जाएगा, क्योंकि हम ईच का यूज़ करते हैं, जी हाँ ईच का यूज़ करते हैं निश्चित संख्या के लिए और हम यूज़ करते हैं एवरी का अनिश्चित संख्या के लिए। तो राइट आंसर होगा आपका ईच। ठीक है, question 13, he is good blank space English. तो जो आपका 30 है तो इसका राइट आंसर होगा बच्चों he is good in English. जी हाँ, he is good in English मतलब वह इंग्लिश में अच्छा है। अब आ जाते हैं 31। तो देखिए 31 जो है blank space I do that sum for you, shall will can may. तो बच्चों यहाँ पर हम शेल का यूज़ करेंगे, ऑफर वाली बात चल रही है। Shall I do that sum for you, क्या मैं ये सम आपके लिए करूँ। तो यहाँ पर ऑफर की बात की जा रही है और ऑफर के लिए हम यहाँ पर शेल का यूज़ करेंगे, will can में नहीं आएगा। ठीक है, 31 का राइट आंसर होगा आपका शेल वाला। अब आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर 32 की तरफ। तो क्वेश्चन आपका 32 है। 32 में no sooner did the boy see the cobra blank space he ran away. Option as soon as, then, as या सो। तो बच्चों नो सुनर आए तो राइट आंसर होगा आपका देन, क्योंकि नो सुनर के साथ देन का यूज़ करते हैं। No sooner did the boy see the cobra then he ran away. तो राइट आंसर आपका देन होगा क्योंकि नो सुनर के साथ देन का यूज़ करते हैं। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 33 की तरफ। 33, this task has been equally divided between you and. तो 33 का राइट आंसर आ जाएगा आपका मी। जी हाँ, ऑब्जेक्ट आएगा यू एंड मी, तो you and me. This task has been equally divided between you and me होगा, माई सेल्फ नहीं होगा, माइन भी नहीं होगा, आई तो हो ही नहीं सकता, मी राइट आंसर है। 34, when Rohan was a small child he blank space spend hours every day playing marbles in the street. Option आपके सामने वुड, वाज, शुड, यूज्ड। तो क्वेश्चन आपका जो 34 है, जल्दी से राइट आंसर गेस कर लीजिए। तो बच्चों इसका राइट आंसर होगा आपका वुड। जी हाँ, would. When Rohan was a small child he would spend hours every day. तो राइट आंसर होगा वुड। यूज्ड होता तो इसके साथ टू आता, यूज्ड टू होता, शुड और वाज तो होता ही नहीं है, वुड राइट आंसर इसका हो जाएगा क्योंकि विल की पास्ट फॉर्म होती है वुड। विल की पास्ट फॉर्म क्या होती है बच्चों, वुड होती है, इसलिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा वुड।
अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 35। ब्लैंक स्पेस स्टार्टिंग में दी गए, the better team Australia lost the match against Bangladesh. 35। तो देखिए ऑप्शन आपके सामने है, इंस्पाइट ऑफ, डिस्पाइट या डिस्पाइट बीइंग। तो इसका राइट आंसर होगा आपका डी वाला, डिस्पाइट बीइंग। डिस्पाइट बीइंग मतलब कि despite being the better team, अच्छी टीम होते हुए भी ऑस्ट्रेलिया जो है वो बांग्लादेश से मैच हार गई, बांग्लादेश के, अ, अगेंस्ट में मैच हार गई। तो राइट आंसर होगा आपका डिस्पाइट बीइंग, सी इसका राइट आंसर है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 36 की तरफ। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 36 है, your health is deteriorating day by day, you option इसके सामने ब्लैंक, इसके बाद ब्लैंक स्पेस है, better see a doctor, did, would, should, had. तो जो 36 है तो यहाँ पर राइट आंसर होगा आपका हेड बेटर। जी हाँ, हेड इसका राइट आंसर। हेड बेटर मतलब होता है अच्छा होता, ये अच्छा हो। Your health is deteriorating day by day, you had better see a doctor. तो राइट आंसर होगा इसका हेड। अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर 37। देखिए स्टूडेंट हमारा क्वेश्चन नंबर 37 है, I will finish this project in blank space year, a in the no article. तो 37 जो है इसका राइट आंसर होगा आ, अ ईयर। अब अ ईयर इसलिए होगा, ये जो वर्ड है यहाँ पर इसको ईयर बोला जाता है, इसको ईयर आप पढ़ते ज़रूर हैं लेकिन एक एग्जैक्ट में इसका साउंड जो होता है वो ईयर होता है, जो कि वाई जो है आपको या का साउंड देता है, इसलिए आपको यहाँ पर यूज़ करना होगा आ। ठीक है, ईयर के पहले आपको हमेशा ए लगाना होता है, एन बिल्कुल भी मत लगा देना, गलती हो जाएगी, अ ईयर आ जाएगा। ठीक है, अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 38। तो क्वेश्चन आपका 38 है, the plane took blank space at 8:30 M, away, on, off, down. तो 38 का जो राइट आंसर होगा टुक ऑफ होता है बच्चों, तो यहाँ पर आएगा ऑफ। ठीक है, टुक ऑफ, ऑफ इसका राइट आंसर होगा। 39 है, let the child blank space it's been dark outside, out, in, off, away. तो बच्चों जो 39 है तो 39 का राइट आंसर आपको जल्दी से गेस कर लेना है। जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा आपका इन। जी हाँ, let the child in, it's been dark outside, मतलब लेट द चाइल्ड इन मतलब बच्चे को अंदर ले आओ, इट्स बीन डार्क आउटसाइड क्योंकि बाहर अंधेरा हो रहा है। ठीक है, तो राइट आंसर होगा आपका इन। ठीक है, 39 का राइट आंसर है आपका थ-, इन। अब देख लेते हैं 40 नंबर के क्वेश्चन। तो बच्चों हमारा 40 नंबर का क्वेश्चन है, the time is running blank space hurry up. तो रनिंग आउट होता है तो फौरन लगा दीजिए out. The time is running out मतलब कि वक्त तेजी से गुजर रहा है, वक्त गुजर रहा है, हरी अप जल्दी करो। The time is running out, running out मतलब क्या होता है, टाइम गुजर रहा है। ठीक है, तो राइट आंसर होगा आपका आउट। अब देख लेते हैं 41, white stand blank space peace, for, with और अगेंस्ट। तो white stand for peace, white stand for peace, तो मतलब कि जो वाइट है वो, आ, शांति का प्रतीक है, तो राइट आंसर आपका होगा 4। तो 41 का राइट आंसर होगा आपका 4। 42, this course will help you blank space your speaking skills. तो इसका राइट आंसर होगा आपका develop. This course will help you develop your speaking skills, ये कोर्स आपकी स्पीकिंग स्किल्स को डेवलप करने में हेल्प करेगा। ठीक है, तो राइट आंसर होगा इसका develop. 43, when I blank space up I will be a pilot. तो यहाँ पे आ जाएगा grow up, when I will be grow up, when I grow up I will be a pilot. जब मैं बड़ा होऊँगा तो मैं पायलट बनूँगा, तो राइट आंसर होगा इसका ग्रो। क्वेश्चन आपका जो 43 था तो राइट आंसर इसका ग्रो।
अब देख लेते हैं 44। तो 44 है he wants to get a better blank space and earn more money, employment, job, work, salary. तो 44 का आएगा जॉब। जी हाँ, he wants to, he wants to get a better job and earn more money, मतलब कि वो एक अच्छी नौकरी चाहता है और पैसा कमाना चाहता है, ज़्यादा पैसा कमाना चाहता है, तो राइट आंसर होगा इसका जॉब। अब देख लेते हैं हम 45, 45 जल्दी से गेस करके आप मुझे राइट आंसर बता दीजिए क्या है इसका राइट आंसर। आई ब्लैंक स्पेस है the piano since the age of 5, played, I am playing, play, have played. तो बच्चों जो 45 है तो 45 का आपका राइट आंसर होगा एम प्लेइंग। जी हाँ, I am playing the piano since the age of 5, तो मतलब कि मैं 5 साल से पियानो बजा रहा हूँ, तो राइट आंसर होगा इसका एम प्लेइंग। ठीक है, अब देख लेते हैं हम क्वेश्चन नंबर 46। तो ये रहा आपका 46, वार्निंग, ब्लैंक स्पेस नहीं है यहाँ पर, वार्निंग है, नो एंट्री फॉर स्ट्रेंजर, इसके बाद ब्लैंक स्पेस है this point, no entry for strangers this point. 46, तो 46 का राइट आंसर होगा बियॉन्ड। जी हाँ, beyond this point. Warning, no entry for strangers beyond this point, तो बियॉन्ड इसका राइट आंसर होगा। अब देखते हैं 47। 47 में कहना है I did it blank space I was off work during while since however. तो इसका जो राइट आंसर है जल्दी से गेस कर लेना है, वाइल इसका राइट आंसर होगा। जी हाँ, आई डिड इट, मैंने ये किया, while I was off work, जब मैं वर्क से ऑफ था। ठीक है, तो राइट आंसर इसका होगा वाइल। इसी तरह से हमारा 48 नंबर का है, if we want to avoid another loss blank space we should take proactive measures immediately since then so because. तो 48 का राइट आंसर होगा देन। जी हाँ, क्या होगा then. If you want to avoid another loss then we should take proactive measures. ठीक है, तो राइट आंसर होगा देन। अब देखते हैं 49। तो स्टूडेंट हमारा 49 है, you should go to bed soon blank we have to rise early morning although as but unless. तो इसका राइट आंसर होगा एज, मतलब होगा चूंकि। You should go to bed soon, तुम्हें जल्दी बेड पर जाना चाहिए, as we have to rise early tomorrow, क्योंकि हमें कल जल्दी उठना है, इसलिए राइट आंसर होगा इसका एज। अब रहा आपका लास्ट वाला 50 नंबर का, the question blank space are on page 194। तो इसका आंसर होगा to be answered, the questions to be answered are on page 194। तो इस तरह से मैंने 1 से लेकर 50 तक सारे आपके क्वेश्चंस को एक्सप्लेन करा दिया है। ये जो फिल इन द ब्लैंक्स थे ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके जो एग्जाम होने वाले हैं नेक्स्ट मंथ में, आपकी जो बोर्ड परीक्षा होने वाली है उसके लिए जो क्वेश्चंस हैं काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, इसलिए आप इन सारे क्वेश्चंस को अच्छे तरीके से कवर कर लीजिएगा, इनको नोट कर लीजिएगा और एक दो बार इनको प्रैक्टिस कर लीजिएगा। अगर आप एक दो बार इस वीडियो को भी प्ले करके देखेंगे सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको समझ में आ जाएंगे। इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद और ये इसकी प्रैक्टिस करने के बाद अगर आप कोई सा भी सेट पेपर लगाएंगे, चाहे मॉडल पेपर हो चाहे परीक्षा अध्ययन का पेपर हो, आई होप आपसे सारे क्वेश्चंस बनने लगेंगे, क्योंकि आपको ग्रामर समझ में आने लगेगी। बहुत ही कम टाइम में मैंने ये 50 के 50 क्वेश्चंस आपको एक्सप्लेन करा दिए हैं। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो स्टूडेंट वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने सारे दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, और यदि चैनल पर नए हो और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो स्टूडेंट चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, सो दैट आपको आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे बड़े टाइम पर मिल जाएंगे। Thanks for watching.